इल्याना डी क्रूज एक भारती अभिनेतरी है वो मुखे रुप से तैलुगो फिल्मों में अभिने करती है उनका जन्मा 1 नविंबर 1987 को महराश्टर के मुंबई में हुआ था इल्याना के पिता का नाम रोनाल्डो डी क्रूज है इल्याना के पिता एक कैथलिक है जबकि उनकी मा का नाम समाईरा डी क्रूज है वो इसाई है जो के इसलाम से धर्मान तरित हुई है इल्याना अपने तीन भाई बहनों में दूसरे नमबर में है उनका पहला नम ग्रिक पुरान से आता है जब इलियाना दस वर्ष की थी तब उनका परिवार मुंबई से गुवा शिफ्ट हो गया था इलियाना ने अपना बच्पन गुवा में बिताया है इलियाना डी क्रूज ने अपने मॉडलिंग करियर की शुरुवात काफी छोटी उम्र में ही कर दी थी इलियाना को पहला ब्रेक 2006 में तेलुगू फिल्म देवदासू से मिला उन्होंने इलियाना को राकेश रोशन द्वारा निर्देशित फैरेन लवली की विग्नापन में देखा था आलोचको ने भी उनकी काफे प्रशंसा की थी विशिश रूप से उनकी शारीरिक रचना की और उनके चहरे की देवदासू के मुख्या बिनेता राम ने भी अपनी अक्टिंग करियर की शुरूआत इसी से की थी जो साल की प्रतम प्रमुक कॉमेर्शल हिट बनी और जिसने अंतधह 14 करोड की कमाई की इलियाना को इस फिल्म के लिए फिल्म फेर अवर्ड फॉर दी बेस्ट फीमिल डेब्यू का अवर्ड दिया गया था उनकी अगली फिल्म एक्शन वाली पोप कीरी थी जिसमें मुख्य कलाकार महिश बाबू थे इस फिल्म में इलियाना ने एक एरोविक्स शिक्षक का रोल किया था जो एक ब्रश्ट पुलिस त्वारा उत्पेडित है इस फिल्म को भी काफे सफलता प्राप्त हुई और उस समय पे बॉक्स ओफिस पर सबसे ज्यादा कमाई करने वाली तैलूगू फिल्म बनी साथ ही साथ वो इलियाना के लिए अब तक की सबसे बड़ी कमर्शल हिट फिल्म रही उसी वर्श में उन्होंने केडी से तमे भाशा की फिल्म में अपनी शुरुआत की हाला कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर उतनी अच्छी नहीं रही फिर भी इलियाना इतनी व्यस्त थी कि उन्हें कोई भी फिल्म के पेशकश को अस्विकार करना पड़ रहा था उनकी तैलूगू फिल्म खतरनाक जिसमें उन्होंने रवी तैजा के साथ अबिने किया उतनी अच्छी नहीं रही जितनी की उमित की जा रही थी फिर भी उनके ग्लैमर भरे प्रेदर्शन के लिए उन्हें श्रेद दिया गया और उनकी पहचान दर्शकों में बनी रही बाद में उनके करियर में एक बड़ा जटका तब लगा जब उनके फिल्म राखी और मुन्ना घंबिर और आर्थिक रूप से असफल साबित हुई रवी तेजा के साथ साल 2009 के फिल्म जिसका शीरशक केक था वो बॉक्स ओफिस पर हिट कोशित किया गया इलियाना का तैलुगू फिल्मे करियर इतना शांदार रहा कि 6 साल में वो तैलुगू की टॉप एक्ट्रिस में गिनी जाने लगी इसके बाद उन्होंने कई हिट फिल्म में की इलियाना को बॉलिवुड में पहला ब्रेक अनुराग बासू ने अपनी फिल्म बर्फी से दिया बर्फी साल 2012 के सबरदस्त हिट रही इस फिल्म में दर्शकों को इलियाना का मासू मंदास बेहत पसंद आया आलो चकों ने भी उनके अभिने की काफी सराहना की इलियाना को इस फिल्म के लिए फिल्म फैर का बेस्ट फीमल डेब्यू पिरसकार भी दिया गया 2013 में शाहित कपूर के साथ फिल्म फटा पोस्टर निकला हीरो में भी नजर आई लेकिन वो बुरे तरफ लॉप रही फिर 2014 में वरुन धवन के साथ मैं तेरा हीरो की जो हिट रही 2016 के अंत में आई अक्षे कुमार के साथ उनके फिल्म रुस्तम जबरदस्थ हिट रही इस फिल्म को दर्शकों के साथ साथ आलू चकोंने भी काफी सराहा इस तरह इल्याना बॉलिवूट करियर में भी दर्शकों को अपने अभी नई से दिवाना बना चुकी है बतार मॉडल के रूप में एक्टिंग करियर की शिरुआत करने वाली इल्याना डी क्रोस फिल हर टॉप अक्षेस इसमें गिनी जाती है Bureau Report Indian Film History For more interesting and updated Bollywood news, please subscribe Indian Film History YouTube channel